Hello everyone, good morning, स्वागत है आप सभी का online study zone में। आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि WHO ने हाल ही में अफ्रीका को पोलियो मुक्त घोषित कर दिया। इसके बारे में बात करेंगे क्योंकि ये हाल ही में काफ़ी चर्चा में रहा है और ये मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट्स भी बन सकता है आपके एग्जाम्स के पॉइंट ऑफ व्यू से। तो आज के इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले इसी के बारे में। तो फ्रेंड्स मैं आपको बता दूं कि सबसे पहले देखिए क्या है कि अफ्रीका को हाल ही में जो कि WHO ने यानी कि वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन ने पोलियो मुक्त घोषित कर दिया। सबसे पहले ये बात करते हैं कि WHO ने ये पहल कब शुरू किया था। तो 1988 ईस्वी में WHO ने एक वैश्विक पोलियो उन्मूलन अभियान चलाया था, पहल चलाया था, जिसको हम लोग कहते हैं कि GPEI, जिसका फुल फॉर्म क्या होता है, ग्लोबल पोलियो इरेडिकेशन इनिशिएटिव। इसका फुल फॉर्म आप याद रखेंगे, काफ़ी अच्छा हो सकता है आपके लिए। अब देखिए फ्रेंड्स, ये जो पहल स्टार्ट की गई थी WHO ने 1988 ईस्वी में स्टार्ट की थी। ये पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट होगा, याद रखेंगे, ठीक है। इसके तहत हुआ क्या था कि लगभग जब ये स्टार्ट हुआ था तो उस वक्त से लेकर के अब तक के लगभग सभी देश, दुनिया के सभी देश पोलियो मुक्त हो चुके थे। लेकिन अभी भी हमारे पूरे वर्ल्ड में कुछ ऐसे देश हैं जिनके पास अभी पोलियो है, यानी कि पोलियो से ग्रसित है, वो पूरी तरह से खत्म नहीं हुआ। तो इसी के साथ हम यहाँ पे बात करने वाले हैं कि एक अफ्रीकी जो देश था अभी तक नाइजीरिया बचा हुआ था, जिसमें भी पूरी तरह से पोलियो मुक्त घोषित नहीं हुआ था। तो यहाँ पे अगर बात करें कि अब ये पोलियो मुक्त घोषित किया जा चुका है, तो ये किस आधार पे पोलियो मुक्त घोषित किया जाता है। तो सबसे पहले ये ध्यान रखिएगा कि अगर कोई भी देश पोलियो से अगर 4 वर्षों तक वहां से कोई भी मामला सामने नहीं आता तो हम ये मानते हैं कि वहां से पोलियो मुक्त हो, यानी कि पोलियो खत्म हो चुका है। और इसी को ध्यान में रखते हुए WHO ने अब 2016 से लेकर के अभी तक नाइजीरिया में यानी कि 2016 के बाद से एक भी मामला सामने नहीं आया है, जिस वजह से अब WHO ने अफ्रीकी देश नाइजीरिया को पोलियो मुक्त घोषित किया। ठीक है, बात यहाँ पे नाइजीरिया की की जा रही है तो नाइजीरिया से दो चीज़ें आपको याद रखनी है। सबसे पहली चीज़ जो कि इसकी राजधानी, तो इसकी राजधानी क्या होती है, अबूजा। कहीं कहीं फ्रेंड्स आपको लिखने मिलता है कि अबूजा या फिर अबूजा लिखा मिलता है, तो उससे कोई प्रॉब्लम नहीं, आप याद रखेंगे अबूजा। ठीक है, और इसकी मुद्रा क्या होती है, इसकी मुद्रा आप याद रखेंगे नायरा। नाइजीरिया की राजधानी होती है अबूजा और इसकी जो मुद्रा है वो नायरा। ठीक है, ये तो बात हो गई। अब मैं आपको बता दूं कि अब हमारे वर्ल्ड में ऐसे दो देश कौन से बचे हैं, यानी कि हम यहाँ पे लिखें कि वर्ल्ड में अब पोलियो ग्रसित देशों की संख्या कितनी बची हुई है। तो पूरे वर्ल्ड में अब सिर्फ और सिर्फ दो देश बचे हुए हैं जिनके पास पोलियो ग्रसित है, यानी कि वो देश पोलियो से ग्रसित है। और वो देश कौन कौन सा है, तो पहला पाकिस्तान, दूसरा अफगानिस्तान, आप इसको याद रखेंगे। ठीक है, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट था। अब इसके हम बात करें आगे कि हमारा जो देश भारत है वो पोलियो मुक्त घोषित हुआ था, तो कब हुआ था। तो देखिए यहाँ पे मैंने लिखा कि भारत कब घोषित हुआ था, तो ध्यान रखिएगा ये डेट मोस्ट इंपॉर्टेंट हो सकता है आपके लिए। 27 मार्च 2014 को दिल्ली में एक सम्मेलन आयोजन हुआ था और उसी सम्मेलन में भारत के साथ साथ दक्षिण पूर्व एशियाई जितने भी देश हैं उन सभी को पोलियो मुक्त क्षेत्र घोषित किया गया था 2014 में, 27 मार्च 2014 को। ठीक है, ये तो कुछ हो गई आज की इस वीडियो की इंपॉर्टेंट पॉइंट्स। अब इससे बात करते हैं, हम लोग यहाँ पे बात कर रहे थे पोलियो, तो ध्यान दीजिएगा पोलियो से रिलेटेड कुछ कुछ पॉइंट्स हम यहाँ पे बात कर लेते हैं। तो अब बात करते हैं हम लोग कि पोलियो जो होता है वो फ्रेंड्स किस तरह से होता है, पोलियो किस टाइप का रोग है, ठीक है। तो देखिए पोलियो जो होता है एक प्रकार का वायरस जनित रोग होता है, यानी कि ये विषाणु से होने वाला एक रोग होता है और ये काफ़ी गंभीर बीमारी होती है, ठीक है। ये चीज़ आप याद रखेंगे। देखिए इससे अधिकांशतः प्रभावित जो होते हैं वो बच्चों को प्रभावित करता है, ऐसा नहीं है कि ये किसी व्यक्ति को नहीं हो सकता, बिल्कुल ऐसा नहीं है। अधिकांश मात्रा में जो देखा जाता है वो बच्चों को प्रभावित करता है। इसका प्रभाव क्या होता है, तो इसका प्रभाव होता है पैरालाइसिस, यानी कि लकवा मारना, ठीक है। और इसका लकवा इतना गंभीर होता है कि इसके लकवा का कोई इलाज नहीं होता है, इस वजह से कहा जाता है कि पोलियो जो था वो काफ़ी एक गंभीर बीमारी थी। क्लियर, ये चीज़ आप याद रखेंगे। अब देखिए फ्रेंड्स इसकी वैक्सीन के बारे में बात करते हैं। तो इसकी वैक्सीन सबसे पहले जो डेवलप की गई थी 1952 ईस्वी में की गई थी डॉक्टर जोनास साल्क के द्वारा, ये चीज़ आप याद रखेंगे। और साथ ही साथ इसके 10 वर्ष के पश्चात 1962 ईस्वी में अल्बर्ट साबिन नाम के ओरल polio vaccine का निर्माण किया था, जो कि आप कह सकते हैं कि मौखिक polio vaccine का निर्माण किया गया था। तो ये दोनों पॉइंट्स मोस्ट इंपॉर्टेंट आप याद रखेंगे। तो आज की इस वीडियो में मैंने आपको एक छोटी सी जो कि एनालाइज के तौर पे बताया कि WHO ने अफ्रीका को पोलियो घोषित कर दिया है, यानी कि जो अफ्रीका कॉन्टिनेंट है वो पूरी तरह से अब घोषित किया जा चुका है पोलियो मुक्त। अब वर्ल्ड में हम बात करें तो सिर्फ और सिर्फ दो ही देश बचे हुए, पाकिस्तान और अफगानिस्तान, जिनके पास अभी पोलियो ग्रसित है, यानी कि वो पोलियो से ग्रसित है। भारत कब हुआ था तो आप याद रखिएगा 27 मार्च 2014 को ये डेट बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाती है, ठीक है। तो उम्मीद करता हूं कि आप लोगों को यह सारी जानकारी मिल चुकी होगी और इस वीडियो से आपको जो कुछ सीखने को मिला, अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कीजिए और इस तरह के और भी न्यूज़ अपडेट्स के लिए हमारे साथ जुड़े रह सकते हैं। चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को जरूर ऑन रखिएगा ताकि इस तरह के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में किसी नए टॉपिक के साथ। Thanks for watching, keep watching, keep learning, have a good day.